हलो फ्रेंड्स नमस्कार स्वागत है आप सभी कागवार फिर्ट से आपके अपनी यूटूब चैनल स्टेडिसर जी में दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ जैसा कि आप सभी को पता है यूजी सी की गाइडलाइन का पूरी तरीके से सुप्रीम कराये जाएगा या फिर आपको प्रमोट किया जाएगा तो आपको बता दें यहां पर यूजी सी अंतिम वर्स की परिक्षा दिसा निर्देश विरोध करने वाली याजका सुप्रीम कोट का आदेश जैसा कि उन्होंने उस याजका को पूरी तरीके से तीन दिनों के लिए सुरच्छित रख दिया ये बाते मैं जैसा कि अपने वीडियो में बताता चला रहा हूँ आखिरकार ये फैसला सुरच्छित क्यूं रखा गया बाते क्या हुई तो सारी बात मैं आपको इस आइडियो जी गाइज जो आइडियो अभी आपको मैं सोना उनगा उसमें सारी बातों का पता चल जाएगा आप वीडियो लाज तक जरूर देखें और बातों पर थोड़ा जब जरूर करिए आखिरकार ऐसा चात्रों के साथ क्यों हो रहा है कि डेट पर डेट उनकी जो है डिले करती चली जा रहे सुप्रीम कोट या यूजी सी क्यू आखिरकार एक ही बा लूजी जोड़ जजी हूँ बातों ऑर जाखिरकार एक ही डेटी जाखिर्ट नजरी जरूजी सा यूजीजीन टेस्वाक बातों यूजी एक यूजी ऑफ वीयूजी इन उनकी टेसे तरे बादिश कोटिए लूजी जजी है जान। टेट जाखिवा लूजीज टेखें Supreme Court as to how the UGC also was on board for not conducting examinations up till April. The expert committee had also made likewise recommendations, but it was only suddenly that the UGC has gone ahead and had a change of mind pertaining to final year examinations. So we brought to our viewers the arguments and the submissions by the state of Maharashtra a short while back. Presently, Solicitor General Mr. Tushar Mehta is making a representation for UGC and he is defending UGC's right to go ahead with its decision to conduct the exams. But a short while back like you rightly mentioned, the government of Delhi also made its rebuttals. We had senior advocates representing Delhi go on to cite as to how this is going to pose unique difficulties for students. They went on to cite as to how there are differences on ground between students, some privileged, some not so privileged the ones who are not so privileged do not have access to latest technology to avail of all the facilities of online classes, etc. that is being made available. So a lot of back and forth happening. There are a lot of other councils who are interveners, who are speaking in the interest of the students saying that exams should not be conducted, while at the same time the teachers group is also being represented by one senior advocate, Mr. Vijay Navare, who is batting in favour of the conducting of exams. So a lot of exchange happening in this particular hearing. This is a bench comprising Honorable Justice Ashok Bhushan, which is seized of the matter. And just at the beginning of today's hearing, the Supreme Court went on to opine that the best interests of the students cannot be decided by the students themselves, but it has to be decided by a statutory book. Guys, हम किसको सही न्यायदे इस वज़ा से फैसला डेली करती चली चली जा रहे है. सुप्रीम कोट हाला कि UGC 6 जुलाई की जो गाइडलाइन जारी की थी उसका भिरोद सारे स्टेट के जी गए, सारे स्टेट के मुख्यमंत्रियों के द्वरा किया जारा तो guys, यह थी पूरी बात जैसा कि हमने आपको सुनाया, उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पशंद आया होगा, अगर आपको वीडियो पशंद आया तो इस वीडियो को ज़्यादस ज़्यादा लाइक करिए और अपने दोस्तों तक सेर करिए जिससे कि वो भी इस बात से aware हो सके काफी लोग जो भक्ती कर रहे हैं वो भक्ती से उनका जी guys, जो यहाँ पर कुछ सरकार कुछ student ऐसे हैं जो एकदम भक्त हैं लेकिन यहाँ भक्ती काम नहीं करेगी आपको अपने हग के लिए लड़ना होगा यहाँ student के साथ जी guys, यहाँ सारी student के साथ जो राजनीती हो रहे हैं उस बात को student समझें और अपनी आवाज उठाए तो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं नए वीडियो में नए नोटिस, नए टापिक, नए गाइडलाइन के साथ आप सभी से चलते चलते एक बार फिर से आप सभी का तह दिल से सुक्रिया आप वीडियो में लाज तक बने रहते हैं और अपने कमेंट के जरीए अपनी प्रत्रिया देते हैं इसके लिए आप सभी का तह दिल से सुक्रिया जैहिन वंदे मात्रम